Hello friends, welcome to easy notes for your online study channel. आप सबके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आप भी UGC NET का जून सेशन का जो फॉर्म है वो फिलअप करने जा रहे हैं तो कुछ चीज़ें हैं जिसको आपको ध्यान में रखनी है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे अपडेट्स आ चुके हैं, यानी नई चीज़ें आ चुकी हैं जून 2024 के सेशन में। पहली बात तो इसमें पीएचडी का एंट्रेंस एग्जाम भी जोड़ दिया गया है, आपका वन नेशन एग्जाम बना दिया गया है UGC NET को। तो यहाँ पर कौन-कौन से नए चेंजेस आए हैं और किस तरीके से आपको यहाँ पर पूरे फॉर्म को फिल करते समय ध्यान रखना है, तो चलिए जल्दी से आपको बता देते हैं। साथ ही फ्रेंड, जो भी हमारे चैनल के साथ पहली बार जुड़ रहे हैं उन सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देते हैं। तो ये चीज़ें ध्यान रखनी है फॉर्म फिल करते समय, अदरवाइज बाद में आपका फ़ोन रिजेक्ट भी हो सकता है अगर आप ध्यान नहीं देंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। पहली बात गाइज, यहाँ पर सबसे पहले तो एक चीज़ नोट कर लीजिए। कुछ लोग कह रहे हैं कि यहाँ पे जो डेट है वो चेंज होगी या जो भी है, तो वो जो डेट चेंज होगी वो आपके एग्ज़ाम्स, एग्ज़ाम की जो डेट है जो कि 16 जून है, इसकी चेंज होने की बात की गई है, ना कि Application Form की। ये चेंज हो सकती है क्योंकि यूपीएससी का एग्ज़ाम भी, यूपीएससी का प्रीलिम्स एग्ज़ाम भी यहाँ पर पड़ने वाला है सेम डेट पे, यानी कि सोलह जुलाई, सोलह जून को। तो ये जो डेट है पोस्टपोन हो सकती है, चांसेस हैं इसके 99% आगे बढ़ने के। दूसरी चीज़, आपका जो फॉर्म फिलअप है वो 20 अप्रैल से स्टार्ट हो चुका है, 10 मई तक के लिए आपको टाइम दिया गया है। अगर हम बात करें क्या 11 मई को हम फॉर्म फिल कर सकते हैं, नहीं, आप पेमेंट कर सकते हैं लेकिन फॉर्म फिल नहीं कर सकते हैं। 12 मई को फॉर्म क्लोज हो जाएगा रात के ग्यारह बज के पचास मिनट पर, 12 बजे नहीं बल्कि 12 बजे से पहले ही फॉर्म क्लोज हो जाएगा, इसलिए लास्ट मिनट बिल्कुल भी हेडेक ना ले, पहले ही फॉर्म फिलअप कर ले। जनरल कैटेगरी 1150, जबकि E W S, O B C, N C L छः सौ रुपये, schedule caste S C S T, P W D तीन सौ पच्चीस रुपये फीस पड़ रही है। वहीं जो आपकी करेक्शन विंडो ओपन होगी 13 से 15 मई के बीच में ओपन होगी। एग्जाम सेंटर की जो यहाँ पर डिटेल जारी की जाती है, इंटीमेशन जारी किया जाता है, वो भी आपको टाइम टू टाइम बताया जाएगा। हालाँकि पैटर्न की अगर हम बात करें तो 180 मिनट का यानी 3 घंटे का नो ब्रेक, यानी कोई भी ब्रेक नहीं होगा, एक साथ दोनों पेपर मिलेंगे, यानी पेपर 1 पेपर 2, 180 मिनट 3 घंटे का पेपर होने वाला है। दूसरी चीज़ है यहाँ पे कैटेगरी। कैटेगरी इस बार 3 कैटेगरीज यहाँ लाई गई हैं। पहली कैटेगरी में आपका जेआरएफ है, यानी कि जो सबसे बेस्ट कैटेगरी है वो है कैटेगरी 1, क्योंकि यहाँ पे आपको स्कॉलरशिप भी मिलती है। ना सिर्फ आपको स्कॉलरशिप यानी कि जेआरएफ मिलता है, appointment as a assistant professor, यानी किसी भी आप गवर्नमेंट कॉलेज या प्राइवेट कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर भी बन सकते हैं, यानी उसके लिए भी एलिजिबल होते हैं कैटेगरी 1 को अगर आप क्रैक करते हैं। साथ ही पीएचडी एडमिशन भी आप ले सकते हैं, उसके लिए आपको स्कॉलरशिप भी मिलती है। कैटेगरी 2 जो है उसमें आपको असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए यहाँ पर एलिजिबिलिटी मिल जाती है, साथ ही पीएचडी का भी एडमिशन आप ले सकते हैं कैटेगरी थ्रू टू के थ्रू।
वहीं अगर हम कैटेगरी थ्री में बात करते हैं तो ये कैटेगरी सिर्फ और सिर्फ आपके पीएचडी एडमिशन के लिए मान्य है। और याद रखिए वैलिडिटी इसकी जो कैटेगरी टू और थ्री की है वो एक साल के लिए ही रखी गई है। एक साल के अंदर ही आपको पीएचडी एडमिशन लेना होगा। कुछ बच्चों का कहना है कि जो पहले जेआरएफ ले चुके हैं क्या उनको दोबारा से अप्लाई करना होगा, तो बिल्कुल हाँ करना होगा, क्योंकि ये नया रेगुलेशन आया है। देख सकते हैं पीएचडी रेगुलेशन, अ, 2022 ये नया है और यहाँ से आपको, अ, जो है अब जो आगे पीएचडी अगर अभी तक एडमिशन नहीं लिया है तो अब आपको पीएचडी एडमिशन के लिए UGC NET का एग्जाम देना होगा। ठीक है, UGC NET, जेआरएफ या कैटेगरी वन या टू या थ्री आप क्रैक कर सकते हैं। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं यहाँ पर candidate qualify under, uh, two and three category, तो यहाँ पर आपको मार्क्स कैलकुलेट होंगे, आपके सेवेंटी परसेंट वेटेज रहेगा मार्क्स का, थर्टी परसेंट वेटेज रहेगा आपके इंटरव्यू का। जबकि जो जेआरएफ क्वालिफाइड कैंडिडेट्स होंगे उनका इंटरव्यू के थ्रू यहाँ पर सिलेक्शन होगा डायरेक्ट, किस कोई रिटन एग्जाम का उसमें कैलकुलेट नहीं किए जाएंगे मार्क्स। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली यही चीज़ें हैं। उसके अलावा अगर मैं बात करूँ जो पीएचडी लेंगे क्या वो असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं, पीएचडी करने के बाद असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं, लेकिन अभी, अ, कैटेगरी थ्री वालों के लिए सिर्फ एडमिशन मिल सकता है पीएचडी के लिए। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर इस बार का जो एग्ज़ाम होने वाला है ऑफलाइन एग्ज़ाम होने वाला है, ओ एम आर बेस यानी कि ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पर एक चीज़ आ रही है कि मैम हिंदी में अगर हम यहाँ पे, अ, लैंग्वेज चुनते हैं या इंग्लिश में हम अगर लैंग्वेज चुनते हैं तो हमारा पेपर किस में आएगा। तो गाइस यहाँ पे अगर आप इंग्लिश को चुनते हैं तो आपका पेपर इंग्लिश में ही देखने को मिलेगा, लेकिन अगर आप हिंदी को चुनते हैं तो आपको हिंदी को यहाँ पर मिल सकती है। हालांकि ये काफ़ी टाइम बाद ऐसा हो रहा है कि ऑफलाइन एग्ज़ाम है तो एग्जैक्ट तो वहाँ पर जा कर के ही पता चल पाएगा। दूसरी बात है यहाँ पे आपका पेपर वन जिसमें कि पचास क्वेश्चन है, पेपर टू में जो सब्जेक्टिव है सौ क्वेश्चन होंगे, कोई गैप नहीं होगा। यहाँ पे, अ, U G C net online dot in पर सिलेबस दिया गया है जहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। हालांकि ये जो सिलेबस है काफ़ी हद तक नए, चेंज हो चुका है, न्यू अपडेटेड हो चुका है। इसके लिए आप लास्ट पी वाई क्यू यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देख लीजिए और उससे हिंट मिल जाएगा कि कहाँ से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आ रहे हैं, तो उन टॉपिक को पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा एक्सेप्ट लैंग्वेज पेपर। आपको बहुत ध्यान से अपना जो लैंग्वेज है चूज़ करना है क्योंकि उसी में ही आपके आंसर को, अ, अ, माना जाएगा। दूसरी बात है मार्किंग स्कीम, तो कोई भी निगेटिव मार्किंग यहाँ पर इस बार नहीं है, नो निगेटिव मार्किंग। लेकिन अगर मान लीजिए अगर आप कोई क्वेश्चन होता है एनटीए की तरफ से रॉन्ग होता है जिसके वो प्लस टू मार्क्स यानी बोनस मार्क्स देता है, तो ये कब मिलेगा? अगर आप मान लीजिए कोई क्वेश्चन है और उसके ऑप्शन है, अगर आप मान लीजिए क्वेश्चन नंबर 14 है, इसमें अगर आप कोई भी, इसमें एनटीए की तरफ से गलती है, टेक्निकल एरर है या आपने क्लेम किया हुआ है, तो यहाँ पर अगर आपने किसी ना किसी ऑप्शन पे टिक किया है तो आपको इसके प्लस टू मार्क्स मिलेंगे। लेकिन अगर आपने यहाँ पर ये क्वेश्चन को ड्रॉप कर दिया, खुद ही छोड़ दिया, तो आपको यहाँ पर अगर एनटीए का आंसर गलत भी है तो भी आपको कोई मार्क्स नहीं मिलेगा। इसलिए कोई भी क्वेश्चन छोड़ के ना आइए। दूसरी बात है, जनरल कैटेगरी या जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी या विमेन कैंडिडेट्स में जो जनरल कैटेगरी में आती है 55% मार्क्स होने चाहिए पोस्ट ग्रेजुएशन में। वहीं इस बार वहीं इस बार क्या कहा गया है कि जो अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम कर रहे हैं लास्ट ईयर वाले बच्चे भी यहाँ पर UGC NET का जो एग्ज़ाम है वो दे सकते हैं। बाकी अदर कैटेगरी के लिए 50% मार्क्स यहाँ पर बताया गया है, तो इस चीज़ को ध्यान से देख लीजिए। साथ ही अंडर ग्रेजुएट लास्ट ईयर में है तो आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। जेआरएफ के लिए जो एज है वो 30 साल, यानी एक, अम, फर्स्ट डे ऑफ मंथ यानी जून में आपका एग्ज़ाम हो रहा है तो फर्स्ट जून को आपकी जो एज है 30 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। वहीं बाकी S C S T P W D third gender women applicants को 5 साल का रिलैक्सेशन भी मिल रहा है। असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए नो अपर एज लिमिट, कोई भी एज लिमिट नहीं है। वहीं एडमिशन टू पीएचडी यानी कैटेगरी 2 और 3 के लिए कोई भी एज लिमिट नहीं है, कभी भी आप एग्जाम दे सकते हैं, जबकि जेआरएफ के लिए एज लिमिट है। दूसरी बात, जब आप एग्जाम देने जाते हैं, मान लीजिए आप विमेन कैंडिडेट हैं, आपका सरनेम चेंज हुआ है, तो वहाँ पर आपको उसका सर्टिफिकेट भी दिखाना होगा। ये यहाँ पर न्यूली अपडेटेड है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। ये सर्टिफिकेट आपको वहाँ पे दिखाना होगा कि किस वजह से आपका सरनेम जो है वो चेंज हुआ है। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो UGC NET exam में कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ पे हमें फॉर्म फिल करना है, यहाँ पे फॉर्म फिल करना है। तो गाइस सबसे पहले तो जो न्यू कैंडिडेट रजिस्टर हेयर है, सबसे पहले यहाँ रजिस्ट्रेशन करा लीजिए। यहाँ से आपका जो आपका मोबाइल नंबर है, जो आपका ईमेल आईडी है, वहाँ पे एप्लीकेशन नंबर आएगा। वो एप्लीकेशन नंबर जब आप यहाँ डालेंगे, पासवर्ड जो आपने वहाँ पे जनरेट किया वो डालेंगे, पिन डालेंगे, तो ही यहाँ पर आप लॉगिन करके अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो पहले जो पहला स्टेप है वो आपका पहला स्टेप ये है, न्यू कैंडिडेट रजिस्टर हेयर। दूसरी चीज़, यहाँ पे अगर मान लीजिए आपके पास बुलेटिन नहीं है तो यहाँ पर ये जो पूरी डिटेल है अच्छे से पढ़ लीजिए। आपको अपनी फ़ोटोग्राफ ध्यान रखनी है, जो फोटोग्राफ यहाँ लगाएंगे वही फोटोग्राफ आपको एग्जाम सेंटर पर भी ले जानी पड़ेगी, तो इसलिए 3 फोटो अपने पास तो ज़रूर से ज़रूर रख लीजिए। पासवर्ड वगैरह आपको पता है, यहाँ पे पूरे इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। साथ ही यहाँ पर कुछ लोगों का हो रहा है कि मैम, अ, प्रोसीड ही नहीं हो रहा है, उसकी वजह ये है कि यहाँ पे लोग टिक करना भूल जाते हैं। तो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन आपने अच्छे से पढ़ लिए हैं, अगर आप टिक करेंगे तो ही ये आगे प्रोसीड होगा फॉर्म। उसके बाद यहाँ पर इस बार आईडी वेरिफिकेशन के लिए काफ़ी चीज़ें देखने को मिल रही हैं जो कि नई हैं। पहले आधार की, आधार के द्वारा ही आईडी वेरिफिकेशन होता था, लेकिन अब देखिए यहाँ पर इन्होंने क्या कहा है, ना सिर्फ आधार, डिजी लॉकर, एबीसी आईडी यानी एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट, इंडियन पासपोर्ट, पैन कार्ड और नॉन इंडियन पासपोर्ट के थ्रू भी आप जो यहाँ पे है अपना आईडी वेरिफिकेशन कर सकते हैं, यानी वहाँ से आपकी डिटेल निकाली जाएगी। यहाँ पर आप अपने माता पिता रिश्तेदार की पहचान का उपयोग नहीं करना है। यहाँ पर जो भी आप यहाँ पे सबमिट करेंगे आईडी वेरिफिकेशन वो आपका ही होना चाहिए। यहाँ पर अगले प्रश्न पर गैर आधार विकल्प, यानी अगर आपका नॉन आधार जो है अगर आपका आता है तो उसके लिए आपको पहले ही एक घंटा पहले एग्जामिनेशन सेंटर पे पहुँचना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका नॉन आधार ना शो करे तो पहले ही आधार की जो साइट है उस पर जाना है और वहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को वेरीफाई कर लेना है। U I D A I dot G O V dot in पे जा कर के अपना मोबाइल नंबर और मेल आईडी वेरीफाई कर देंगे तो आपका जो आधार होगा वो नॉन आधार नहीं बल्कि कंप्लीट आधार इंफॉर्मेशन आएगी। आधार नंबर डालेंगे, ओटीपी जनरेट किया जाएगा, जो आधार में आपका फ़ोन नंबर है उस पर ओटीपी आएगा, याद रखिएगा। ये नहीं है कि किसी भी नंबर पे आएगा, ठीक है। पैन कार्ड का भी यूज़ कर सकते हैं, वहाँ पे उस पैन कार्ड में आपका जो नंबर होगा उसी के थ्रू उस, उसमें ही आपका जो होगा ओटीपी आएगा। दूसरी चीज़, ना सिर्फ वहाँ पे आइडेंटिटी बल्कि यहाँ पर भी देख सकते हैं, जब आप अपनी पर्सनल डिटेल फिल करते हैं, पर्सनल डिटेल फिल करते हैं तो यहाँ पर भी आपको आइडेंटिटी टाइप देखने को मिलता है एक्सेप्ट आधार। आधार के अलावा आप अपना बैंक पासबुक यूज़ कर सकते हैं विद फोटोग्राफ, क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड जो बोर्ड के द्वारा इशू किया गया, इलेक्शन कार्ड जो कि पहले नहीं था, PAN card, passport, ration card with photograph. यानी आधार की डिटेल मान लीजिए आपने पहले दी तो यहाँ पे उसके अलावा भी आपके पास कौन सा आइडेंटिटी टाइप है उसको भी आपको डालना होगा। और वो जो नंबर है, जैसे वोटर आईडी आप यूज़ कर रहे हैं या इलेक्शन कार्ड यूज़ कर रहे हैं, तो इलेक्शन कार्ड का जो आपका जो नंबर होगा वो नंबर आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। तो इन चीज़ों का ध्यान रखिए, ये भी इस बारी नई अपडेट हुई है। बाकी की और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। बाकी अगर आपको लगता है ये यूज़फुल जानकारी आपको दी गई है तो जल्दी से वीडियो को एक लाइक और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.